दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से LTS में स्वागत है। तीन स्टॉक्स के बारे में आज हम चर्चा करने वाले हैं। तो सबसे पहले मैं तीनों स्टॉक्स के नाम बता दूं उन सज्जनों के लिए जो सिर्फ कंपनियां जानना चाहते हैं। उसके पश्चात जो लोग यहां पे नॉलेज या फिर बिजनेस को समझना चाहते हैं वो बने रहें। तो उन कंपनियों के क्रमशः नाम है, पहली कंपनी का नाम है फाइन ऑर्गेनिक्स, दूसरी का नाम है रूट मोबाइल और तीसरी कंपनी रहेगी टाटा पावर। तो फाइन ऑर्गेनिक्स से शुरुआत करते हैं। तो मैं आपको शुरू में ही बता देता हूँ कि इन तीनों कंपनियों का चयन का मतलब है कि बहुत सारे लोग पूछते हैं कि हमें किस प्रकार से निवेश करना चाहिए। मुझे लगता है जो बड़ी प्राइस के स्टॉक होते हैं और जिनमें बहुत ज़्यादा पोटेंशियल होता है उनमें हमें SIP mode कह सकते हैं, या फिर आप ये भी समझ सकते हैं कि जब भी आपके पास एक मंथली बजट हो और आप कुछ स्टॉक्स लेना चाहते हैं तो कुछ स्टॉक्स को टारगेट करते हुए, कुछ कंपनियों को लक्ष्य में रखते हुए उनके शेयर्स जोड़ते जाएं और तब तक जोड़ते जाएं, चाहे भले ही आपको साल, 2 साल, 3 साल लग जाए, 4 साल लग जाए, जो भी प्राइस पे मिल रहे हों। सर्वप्रथम आपका लक्ष्य होना चाहिए कि मेरे पास इस बढ़िया कंपनी की क्वांटिटी इतनी होनी चाहिए। जब आपके पास आपकी सोची हुई क्वांटिटी हो जाती है, किसी का सपना हो सकता है कि मेरे पास कोई बढ़िया कंपनी के 200 शेयर्स हों, 500 शेयर्स हों, 700 शेयर्स हों, 1000 शेयर्स हों। जब वो टारगेट पूरा हो जाए उसके पश्चात आप वहीं पे उसको छोड़ दीजिए, दूसरी कंपनी पर फोकस कीजिए, क्योंकि आप लाइफ टाइम तो निवेश करेंगे नहीं। वो कंपनी तब तक आपको बहुत बड़ी वैल्यू दे चुकी हुई होगी, साथ ही उसके ऊपर जो कंपाउंडिंग का आपको फ़ायदा मिलेगा वो आपकी लाइफ वहाँ पे सेट हो जाती है। फिर आपको एक बढ़िया इनकम होने लगती है। आप कुछ भी, चाहे आपको 5 साल, 10 साल लग जाएं, 15 साल, 20 साल लग जाएं, बढ़िया आपको कमाई होने लगेगी इन कंपनियों से, अगर आपने सही कंपनी चुनी हुई है। तो इन तीन कंपनियों को आपके समक्ष रखने का यही मकसद था कि कुछ ऐसी कंपनियां डिफरेंट डिफरेंट तरीके से भी मैं बताता रहूं, तो जो लोग इसमें निवेशित हों या हो सकता है कंपनियां ऐसी ढूंढ रहे हों इन सेक्टर्स की, तो उनके लिए थोड़ी सी आसानी हो जाए। फाइन ऑर्गेनिक्स का अगर हम देखें जो व्यवसाय है, जिस प्रकार से नाम ही है ऑर्गेनिक प्रोडक्ट्स, तो फूड एडिटिव्स में है, पॉलीमर एडिटिव्स में है, अदर स्पेशलिटी एडिटिव्स में आ जाते हैं। Pioneers and the largest manufacturers of oleochemical based additives in India and a strong player globally. तो ये आप समझ सकते हैं कि भारतवर्ष में तो ये सबसे बड़े लार्जेस्ट हैं ही, बहुत बड़े प्लेयर हैं वैश्विक लेवल पे। फुल्ली ऑटोमेटेड प्रोडक्शन फैसिलिटी है इनके पास। One of the few global players in the specialty food emulsifiers, one of the few global players in the polymers additives industry, one of the few leading players to develop proprietary technology to manufacture green additives. तो आप समझ रहे हैं कि ऑर्गेनिक्स या ग्रीन ऐसे प्रोडक्ट्स की काफ़ी अच्छी खासी डिमांड है। आप जो भी क्रीम लगाते हैं, जो भी आप प्रोडक्ट्स खाते हैं, तो ऑफकोर्स आप डिमांड करते हैं कि वो ऑर्गेनिक हो, बहुत ज़्यादा उसमें ऐसा केमिकल ना हो जो आपके शरीर को हानि पहुंचाए। तो जाहिर सी बात है ऐसी कंपनियों को एक तरीके से कह सकते हैं कि प्राइसिंग पावर भी मिल जाती है।
इस कंपनी के पास जो प्रोडक्ट्स हैं 460 से ज़्यादा हैं, डायरेक्ट कस्टमर्स इनके पास 800 से ज़्यादा हैं, डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क है इनका 180 से ज़्यादा, और जो सप्लाई करते हैं अपने प्रोडक्ट्स 75 कंट्रीज से ज़्यादा, और एंड यूज़र्स हैं 5000 प्लस। इनके कुछ वेयर हाउसेज हैं जैसे कि यूएसए एंड यूरोप में हैं। और भी बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो कंपनी ने अपना बखान कर रखा अपनी वेबसाइट पे कि कस्टमर लॉयल्टी है, हाई रेगुलेटेड लिमिटेड प्लेयर्स हैं, कॉम्प्लेक्स टेक्नोलॉजी है, तो इस वजह से इनको काफ़ी ज़्यादा एक बेनिफिट मिल रहा है। फूड एडिटिव्स केमिकल्स में जैसे आ जाते हैं additives for maintaining the quality and freshness of the food products, impart better products structure integrity and helps in the increasing the shelf life of food products। बहुत सारे ऐसी चीज़ होती है जैसे कि मान लीजिए आप ब्रेड खाते हैं, ब्रेड बटर वगैरह खाते हैं, तो क्या होता है कि ये प्रोडक्ट्स जल्द ख़राब ना हो, इस वजह से ऐसे केमिकल्स का इस्तेमाल होता है, और वो भी एक ऑर्गेनिक केमिकल हो तो और भी बेहतर होता है। इस तरीके से एडिटिव्स फॉर कोटिंग्स हो गए, फीड न्यूट्रिशन एडिटिव्स हो गया, पॉलीमर एडिटिव्स हो गया जो काफ़ी कामों में इस्तेमाल होते हैं, जैसे कि आप यहाँ पे चित्र में देख सकते हैं, जो हॉस्पिटल के लिए काफ़ी यूज़ होते हैं प्लास्टिक प्रोडक्ट्स। और इमोलियंट्स एंड कॉस्मेटिक्स में आ जाते हैं जो कि हम दैनिक जीवन में इस्तेमाल करते हैं, और स्पेशलिटी एडिटिव्स में भी आ जाते हैं, wide range of speciality performance additives for the various industries, जिसमें से आप चित्र में देख सकते हैं सर्फ हो गया या फिर कुछ ऐसे प्लास्टिक प्रोडक्ट्स हो गए, कलर्स हो गए। सोचिए 1970 से ये काम कर रहे हैं इस इंडस्ट्री में, करीब 50 ईयर्स हो गए हैं इनको, और स्टेप बाय स्टेप यहाँ पे इन्होंने दे रखा है किस प्रकार से अपने आप को ग्रो करते गए। आज जो स्टॉक प्राइस है इसका देखते हैं 6628, और इसमें काफ़ी तेज़ी देखी गई थी इन दिनों बीच में ही, काफ़ी इसमें बढ़िया रिटर्न मिले। आज भी देखते हैं एक वर्ष में तो करीब 90% के आसपास के रिटर्न बढ़िया मिल रहे हैं, जबकि आप अदर केमिकल्स के स्टॉक में देखेंगे काफ़ी ज़्यादा करेक्ट हो चुके हैं, बहुत सारी कंपनियां आधी भी हो चुकी हैं। 6 महीने पहले जिन्होंने निवेश किया होगा उनको भी करीब 61% से ज़्यादा रिटर्न यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं। 20,000 करोड़ की इसकी मार्केट कैप है और 5 की फेस वैल्यू है पर शेयर। 2018 2 जुलाई को जो है इसकी लिस्टिंग हुई थी, यानी कि बहुत ज़्यादा पुरानी लिस्टेड कंपनी नहीं है। जो 2022 चल रहा है तो करीब 4 वर्ष आप कह सकते हैं पूरे हो चुके हैं। प्राइस टू अर्निंग रेशियो है 53 का, प्राइस टू बुक वैल्यू है 21 का, जो कि वैल्यूएशन वाइज देखा जाए तो थोड़ी सी यहाँ पे महंगी दिख रही है अपने सेक्टर के मुकाबले। बट कुछ कंपनियां ऐसी होती हैं जिनके बिजनेस में खासकर जिसका आप कह सकते हैं कि प्राइसिंग पावर, जैसे कि SRF देखिए, SRF भी काफ़ी तेज़ी से भागा है, काफ़ी अच्छे बढ़िया रिटर्न बना के दिए हैं। अब देखते हैं कि इस कंपनी रिटर्न बना के कितने हमें दिए हैं। अब आप गौर कीजिए कि जब से इसकी लिस्टिंग हुई है 4 साल हो गए हैं। इन 4 सालों में लिस्टिंग के बाद जिन्होंने निवेश किया होगा, आज के डेट में अगर देखें तो 707% के रिटर्न यहाँ पे उनको मिल रहे हैं, यानी कि उनकी 1 लाख की पूंजी अगर किसी ने डाली होगी एग्जाम्पल के लिए, तो 8,07,255 आज के डेट में उसकी वैल्यू है। अब 6,628 रुपये का प्राइस है। ऑफकोर्स इसमें करेक्शन आ सकता है, इसलिए हम कहते हैं कभी भी एक साथ पैसा नहीं डालना चाहिए। अब एग्जाम्पल के लिए जैसे कि 6,628, 7,000 हम मान लेते हैं, 7,300 का हाई बना चुका है। एक कैलकुलेशन के लिए हम अमाउंट मान लेते हैं कि 7,000 मान लीजिए इसका स्टॉक प्राइस है और 7th time हो चुका है, 700% रिटर्न दे चुका है। तो जब ये लिस्टिंग के बाद करीब देखा जाए तो 1,000 रुपये का रहा होगा। तो उस समय जिसने 1,000 रुपये में लिया है आज उसको 7 गुना पैसा हो चुका है। लेकिन आज कोई दूसरा व्यक्ति लेगा 7,000 का और 14,000 हो जाता है, तो होगा क्या कि उसका तो डबल हो गया जिसने 7,000 के प्राइस पे लिया, लेकिन जिसने 1,000 रुपये की प्राइस पे ले रखा है तो पहले तो उसको आज की डेट में 700% के रिटर्न मिल रहे हैं, यानी कि 7 गुना हो चुका है। और जब 14,000 का होगा स्टॉक प्राइस तो उसको 1400% के जो है रिटर्न यहाँ पे मिलेंगे, यानी कि उसका पैसा 14 टाइम्स हो जाएगा। तो ये होती है जल्दी निवेश करने की ताकत और छोटे स्टॉक प्राइस में निवेश करने की ताकत। फिर भी अगर आप देखें, सोच रहे होंगे कि इतनी बड़ी प्राइस का, वो भी इतनी बड़ी मार्केट कैप का, मैं आपको यहाँ पे मशवरा दे रहा हूँ, दरअसल आप नहीं समझ रहे हैं इसका जो व्यवसाय है ग्लोबली कितनी बढ़िया प्रेजेंस है। बहुत ही फ्यू प्लेयर्स हैं जो इस प्रकार के जो है प्रोडक्ट्स बनाते हैं। आने वाला जो समय है केमिकल का है और केमिकल की वो कंपनियां अच्छा खासा पैसा बना के देंगी जिनमें बहुत बढ़िया एक ऑर्गेनिक ताकत है उनके प्रोडक्ट्स में, जिनके पास प्राइसिंग पावर है। जैसे कि अगर हम कुछ संख्याएं देखते हैं, मान लीजिए 2016 में जो टोटल इनका सेल्स हुआ करता था 660 करोड़ का रेवेन्यू रहा। सीधे 2022 के वित्त वर्ष में देखते हैं तो 1876 करोड़ का रेवेन्यू हो चुका है। अगर आप देखेंगे बैलेंस शीट में यहाँ पे कर्जा यहाँ पे बिल्कुल भी नहीं है, जितनी बड़ी कंपनी है तो यहाँ पे 59 करोड़ का यहाँ पे बोरोविंग्स दिख रहे हैं, जबकि उसके अगेंस्ट में रिजर्व्स अच्छे खासे हैं 950 करोड़ के आसपास। बढ़िया प्रमोटर्स की होल्डिंग भी है, ज़बरदस्त है। दूसरा जो स्टॉक है उसका नाम है रूट मोबाइल। रूट मोबाइल भले इन दिनों काफ़ी गिर चुका है क्योंकि IT से रिलेटेड जो भी कंपनियां थीं बहुत ज़्यादा FIIs ने जम के ख़रीदारी की थी और प्रॉफिट बुकिंग भी की है, तो इस वजह से जो लोग रिटेल निवेशक है वो फंस गए हैं, अपने आप को फंसा महसूस करते हैं। लेकिन मैं फिर कहता हूँ कि अगर आपको साल दर साल उनके बिजनेस में ग्रोथ नज़र आ रही है तो उसको फंसा हुआ नहीं कहते। दरअसल आप लॉन्ग टर्म निवेशक हैं और सोचने लगते हैं जब कोई भी आपका स्टॉक गिर जाता है तो आपको लगता है कि अरे मेरा लॉस हो रहा है। नहीं, आपका ध्यान क्वांटिटीज़ पे नहीं है, आपका ध्यान है सिर्फ स्टॉक प्राइस पे है। आपको स्टॉक प्राइस से क्या मतलब है? आपने 5 साल के लिए लिया है, आपका लक्ष्य है कि आपके पास 100 शेयर होने चाहिए, तो आप उस हिसाब से ख़रीदारी करते रहिए। ये ठीक वैसे ही है कि जैसे कि आपकी कोई फेवरेट मिठाई हो जो 500 रुपये किलो मिलती हो और इत्तेफाक से ऐसा कुछ हो जाए कि ज़्यादती हो जाए मार्केट में, इतना मतलब सप्लाई हो जाए कि वो मिठाई आपको 200 रुपये पर किलो मिलने लगे, जबकि आपको मालूम है कि ये शॉर्ट टर्म के लिए ही है, तो फिर आप ज़्यादा ख़रीदारी करेंगे, ज़्यादा खाएंगे पिएंगे ना। तो उसी तरीके से अगर कोई आपका फेवरेट स्टॉक गिर जाता है किसी कारण से, तो उसमें आपको और भी जो है फोकस होना चाहिए। अगर पैसा नहीं है तो कोई बात नहीं, जो भी क्वांटिटीज पड़ी हैं पड़ी रहने दीजिए, आज नहीं तो कल वो भागेंगे अगर उनमें दम है, उनके बिजनेस में दम है, अगर आपने अच्छे से देखते हुए सेलेक्ट किया है। अब रूट मोबाइल का अगर हम देखें, एक नज़र में बिजनेस देख ही लेते हैं, तो इनकी जो सर्विसेज हैं देखिए, A2P messaging हो गया, RCS business messaging हो गया, वाइबर बिजनेस मैसेजिंग हो गया, C पास सर्विस हो गया, WhatsApp business API, two way messaging हो गया, इस तरह की बहुत सारी सर्विसेज हैं। रूट OTP हो गया, ओमनी चैनल कम्युनिकेशंस हो गया, जैसे कि आप किसी ऐप से स्विच करते हैं दूसरे ऐप में कुछ ऐसी चीज़ें ख़रीदारी करने जाते हैं, कुछ KYC करते हैं तो उसके लिए जो OTP वगैरह आता है, इस तरीके की मैसेजिंग सर्विसेज बहुत सारी चीज़ें आ जाती हैं इसके अंतर्गत। मैसेजिंग हो गया, operator, powerful solution backed by a robust infrastructure और वॉइस सोल्यूशंस हो गया, call patching, click to call, इस तरीके से बहुत सारे आप भी पढ़ सकते हैं। ईमेल सर्विसेज हो गया, रूट मेलर हो गया, आइडेंटिटी सोल्यूशंस हो गया, है ना। तो ये सारी सर्विसेज में है और सिर्फ भारतवर्ष में ही अपनी सर्विसेज नहीं दे रहे हैं, दुनिया भर की जो स्मॉल मीडियम एंटरप्राइज कंपनियां हैं उनको ही अपनी सुविधाएं प्रदान कर रहे हैं और धीरे धीरे काफ़ी अच्छा खासा इनका बिजनेस भी ग्रो हो रहा है। वर्तमान जो स्टॉक प्राइस है अगर आप देखेंगे 1407 रुपये। आज तो हालांकि तेज़ी है, पूरे मार्केट में तेज़ी है तो 2.27% की, जबकि हाई देखिए आप बना चुका है ये 2389 का, यानी करीब करीब देखा जाए तो अभी वर्तमान स्टॉक प्राइस से 1000 का यहाँ पे डिस्काउंट है। लो जा चुका है 1052 का और वर्तमान समय जो रिटर्न रह गए हैं मात्र यहाँ पे लॉस दिखाई दे रहा है 31% से ज़्यादा का, जबकि 6 महीने पहले किसी ने निवेश किया उनको भी करीब 11.25% का नुकसान हो रहा है। 10 की फेस वैल्यू वाला स्टॉक है, स्मॉल कैप की कंपनी बन गई है। 6843 करोड़ की इसकी मार्केट कैप दिखाई दे रही है। कभी ये 100 की प्राइस टू अर्निंग रेशियो ज़्यादा मिल रहे थे, आज देखिए 42 का प्राइस टू अर्निंग रेशियो है, प्राइस टू बुक वैल्यू 5.29 का है, डिविडेंड भी पे करता है और 2020 की ये भी एक न्यूली लिस्टेड कंपनी है आप कह सकते हैं। तो 2020 में अगर इसकी लिस्टिंग हुई थी तो जब से ये लिस्ट हुआ है तब से देखते हैं तो करीब करीब वो 115% के यहाँ पे फिर भी जो है रिटर्न दिखाई दे रहे हैं जिन्होंने निवेश किया होगा आफ्टर लिस्टिंग। तो जो इनका टर्नओवर हुआ करता 367 करोड़ का 2016 के वित्त वर्ष में, आप सीधे देखिए 2022 के वित्त वर्ष में 2002 करोड़ का दिखाई दे रहा है, है ना। तो साल दर साल सेल्स में किसी प्रकार कोई इशू नहीं है, कारोबार बढ़ रहा है और नेट प्रॉफिट वगैरह भी देखिए यहाँ पे हर साल बढ़ के आ रहा है। प्रमोटर्स की स्थिति अगर देखें तो अच्छी है, 59.82% की होल्डिंग है।
तो ज़रूर चिंता का विषय हो जाता है जब भी आपका कोई स्टॉक गिरता है, बट आप अगर लंबी अवधि के निवेशक ज़रूर आपको पैसा बन के यहाँ से मिलेगा। तीसरा स्टॉक टाटा पावर। टाटा पावर के बारे में मुझे कहने की कोई आवश्यकता है नहीं, क्योंकि बिना विद्युत के आप देखिए हमारा जो नेक्स्ट फ्यूल है इलेक्ट्रिसिटी। इलेक्ट्रिसिटी से आप देखेंगे इलेक्ट्रिक व्हीकल्स चलने वाले हैं, पावर स्टेशन लगने वाले हैं, बिजली की बहुत ज़्यादा खपत होने वाली है। अभी तो कुछ नहीं, लोग धीरे धीरे जागरूक हो रहे हैं, लोग अपना अपना खुद का घर बनवा रहे हैं, फ्लैट ले रहे हैं, देखा देखी में एसी लगा रहे हैं, तो कहीं ना कहीं कंजप्शंस बढ़ेगा इलेक्ट्रिसिटी का, तो इसकी डिमांड और भी होगी। तो इस तरीके से गवर्नमेंट भी लगी पड़ी है कि हमें ज़्यादा ऐसे संसाधन उत्पन्न किए जाएँ जैसे कि सोलर हो गया, टरबाइन हो गया, इस तरीके से माध्यमों से जो है विद्युत का निर्माण किया जा सके, और उन्हीं में से लगी पड़ी है टाटा पावर। टाटा ग्रुप की बढ़िया कंपनियों में से एक शुमार है। अभी भले ही जो है गिरी पड़ी है, या फिर कह सकते हैं कि जब लॉकडाउन लगा तो उसके पश्चात काफ़ी तेज़ी से भागा है। तो ये कंपनी भी अगर देखें तो टाटा के अपने तो है ही, अगर देखें टाटा पावर वगैरह स्टेशन, चार्जिंग स्टेशन लगाने को लगे हुए हैं, काम चल ही रहा है, घर घर में जो है सोलर सिस्टम लगवा रहे हैं ताकि लोग विद्युत अगर स्टोर कर रहे हैं तो उसको बेच भी सके। तो आने वाले समय में सब चीज़ें हो जाएंगी इजीली। सेल्स वगैरह भी देखिए हर साल बढ़ के निकल के आ रही, जैसा कि आप देख सकते हैं 2011 में कहाँ 19,000 करोड़ के आसपास थी, वहीं 2022 में 42,000 करोड़ के आसपास हो गई। चूँकि ये ऐसी कंपनियां हैं कि धीरे धीरे एक्सपेंशन इनका चलता ही रहता है, बहुत दिग्गज कंपनियां, भारी कंपनियां हैं। टाटा पावर का जो आज स्टॉक प्राइस है 219 रुपये के आसपास ट्रेड हो रहा है। यहाँ पे देखते हैं हाई लो अगर साल का तो 164 का लो और हाई बना चुका है 298 का। एक वर्ष में अगर रिटर्न देखते हैं तो 30% के आसपास यहाँ दिखाई दे रहे हैं। हालांकि जिन्होंने 6 महीने पहले निवेश किया उनको 13% के आसपास का नुकसान हो रहा है। एक लार्ज कैप की कंपनी है, 68,000 करोड़ की मार्केट कैपिटल है और अगर देखें एक की फेस वैल्यू वाला स्टॉक है, प्राइस टू अर्निंग रेशियो 31 का है, प्राइस टू बुक वैल्यू 3.12 का है, डिविडेंड भी पे करता है। अगर यहाँ पे 5 सालों के रिटर्न हम देखते हैं तो अगर मान लीजिए 5 साल पहले किसी ने पैसे डाले होंगे, क्योंकि काफ़ी गिर भी चुका है, तो इस समय भी अगर देखें रिटर्न 183 के आसपास मिल रहे हैं। तो दोस्तों होता क्या है कि ज़रूरी नहीं कि कोई कंपनी जिन्होंने पास्ट में अच्छा रिटर्न हमें बना के नहीं दिया है वो आगे भी नहीं देगी। दरअसल होता क्या है कि अगर हम फ्यूचर की ग्रोथ को देखते हैं, मान लीजिए किसी सेक्टर में कोई ऐसी कंपनी है, तो अगर हम इलेक्ट्रिसिटी के निर्माण की बात करें तो मुझे लगता है टाटा पावर एक बड़ा प्लेयर है, चाहे पावर चार्जिंग स्टेशन को लेके हो, चाहे और भी ग्रीन एनर्जी को लेके हो, तो मुझे लगता है ये कंपनी हो सकता है कि फ्यूचर में आपको अच्छा खासा रिटर्न बना के दे। लंबी अवधि का जो है नज़रिया हमेशा रखें, फ्यूचर के लिए इन्वेस्ट करें, पैसा कम टाइम ज़्यादा इन्वेस्ट करें, यही मैं आपसे कहना चाहूँगा। आपके कोई विचार हो, सुझाव हो, ये वीडियो कैसा लगा तो ज़रूर आप शेयर कीजिएगा। और दोस्तों हमारा जो दूसरा चैनल जिस पे हम आईपीओ के बारे में बताते रहते हैं उसको भी आप सब्सक्राइब कीजिएगा। EMI IPO के बारे में उसमें चर्चा की है, तो आप ज़रूर वो वीडियो भी आप देखें। उस चैनल पे जाके हम लिंक जो है इसका डिस्क्रिप्शन में और कार्ड्स पे दे देंगे। Thank you for watching this video friends.